ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। हमारे YouTube channel पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। तो आज हम आपको बताएंगे मोहिनी एकादशी के व्रत के बारे में बताएंगे, उनकी पूजन विधि भी बताएंगे, साथ ही उसका महत्व भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं दोस्तों। दोस्तों, हिंदू धर्म में ekadashi vrat का विशेष महत्व है। शुक्ल और कृष्ण पक्ष में एकादशी का व्रत रखा जाता है। इस साल मोहिनी एकादशी का व्रत 1 मई को रखा जाएगा। माना जाता है कि इस व्रत के पूर्ण से जन्म मरण के चक्र से छुटकारा मिलता है और मोक्ष की प्राप्ति होती है। सभी एकादशियों में मोहिनी एकादशी को बहुत ही पावन और फलदायी तिथि मानी गई है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार जो भी व्यक्ति इस पावन दिन पूरे विधि विधान से व्रत रखता है, उसके जीवन में सब कुछ कल्याणमय होता है। मोहिनी एकादशी का व्रत रखने वाला व्यक्ति मोह माया के जंजाल से मुक्त हो जाता है और उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। माना जाता है कि इस एकादशी का व्रत करने वालों को कई जन्मों के पाप भी नष्ट हो जाते हैं। मोहिनी एकादशी का व्रत 1 मई को रखा जाएगा दोस्तों। तो आइए अब जानते हैं मोहिनी एकादशी का महत्व क्या है हमारे जीवन में। माना जाता है कि जब समुद्र मंथन हुआ था तो अमृत की प्राप्ति के बाद देवताओं और असुरों में आपाधापी मच गई थी। ताकत के बल पर असुर देवताओं से अधिक बलशाली थे। वो असुरों को हरा नहीं सकते थे। सभी देवताओं के आग्रह पर भगवान विष्णु ने मोहिनी का रूप धारण कर असुरों को अपना मोह माया के जाल में फंसाकर सारा अमृत देवताओं को पिला दिया। इससे सभी देवताओं ने अमृत प्राप्त किया। यही वजह है कि इस एकादशी को मोहिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। तो आइए अब जानते हैं मोहिनी एकादशी की पूजा विधि के बारे में। भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा बरसने वाली मोहिनी एकादशी तिथि पर व्रत एवं पूजन करने वाले साधक को सुबह जल्दी उठकर स्नान ध्यान करना चाहिए। इसके बाद सूर्य नारायण को जल चढ़ाना चाहिए और सूर्य देवता की पूजा करने के बाद हाथ में थोड़ा सा जल लेकर मोहिनी एकादशी व्रत को विधि विधान से करने का संकल्प लेना चाहिए।
व्रत एवं पूजा का संकल्प लेने के बाद घर के ईशान कोण में एक चौकी पर पीला कपड़ा बिछाकर भगवान श्री हरि और माता लक्ष्मी को विराजित करें और उन्हें पीला पुष्प, पीला चंदन, पीला फल, पीला वस्त्र आदि अर्पित करना चाहिए। इसके बाद शुद्ध घी का दिया जलाकर साधक को मोहिनी एकादशी व्रत की कथा का पाठ करना चाहिए या फिर सुनना चाहिए किसी के माध्यम से। पूजा के अंत में साधक को श्री हरि की आरती और दूसरे दिन शुभ मुहूर्त में व्रत का पारण करना अवश्य होता है। तो दोस्तों, यह थी मोहिनी एकादशी की पूजा विधि और मान्यता, इसका महत्व क्या होता है और कब मोहिनी एकादशी आप मनाएंगे, ये सारी जानकारी हमने आपको इस वीडियो में दी और आशा करते हैं आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय श्री हरि।